नमस्कार दोस्तों आपने भी ध्यान दिया होगा कि हिंदु धर्म में जब भी शादी होती है तो दुलहन को महंदी लगाई जाती है क्योंकि महंदी न केवल दुलहन के खुफसूर्थी को निखारती है बलकि 16 श्विंगार का भी हिस्सा है लेकिन क्या आपने कभी देखा है कि शादी में दूले को भी महंदी लगाई जाती है लेकिन ऐसा क्यों क्या आप जानते हैं कि शादी में दूले को महंदी क्यों रचाई जाती है तो अगर नहीं तो हमारी ये वीडियो अंति तक जरूर देखे क्योंकि आज हम इस वीडियो में आपको जानकारी देंगे कि शादी में दूलहे को महंदी क्यों लगाई जाती है तो आईए जानते हैं शादी में दूलहा और दुलहन को महंदी लगाने की परंपरा नकेवल शादी के पूर्व की एक मज़ेदार रस्म है बलके इसका सांस्कृतिक महत तो भी बहुत गहरा है महंदी एक आयरवेडिक दवाई मानी गई है ये शरीर और मस्तिक्स की गर्मी को शान्त कर रिलेक्स करती है और तनाव मुक्त बनाती है साथी महंदी की खुश्वू इंसान में सकारात्म कुर्जा को बढ़ाती है धार्मिक दृष्ट्री से देखें तो शादी में महंदी लगाना शुप माना चाता है ये भी कहा जाता है कि शादी के समय दूला दुलन शादी को लेकर घबराहट महसूस करने लगते हैं ऐसे में महंदी जो ठंड़क देती है जब बॉड़ी पर रचाई जाती है तो इससे बॉड़ी टेंप्रेशर कम होता है इसी वजह से उन्हें हातों और पैर में महंदी लगाई जाती है इसके अलाबा महंदी को प्यार की निशानी भी माना जाता है कहते हैं कि महन्दी का रंग जितना लाल होता है कपल के बीच उतना ही ज्यादा प्यार बढ़ता है साधी शादी में जितने लंबे समय तक रंग चड़ा रहे कपल के लिए वो उतना ही भाकिशाली होता है मान्यताओं के नुसार लड़की को महंदी का रंग जितना गाड़ा चड़ता है उसमें और उसकी सास में उतना ही प्यार माना जाता है विग्यान के नुसार शादी की सारी मस्ती के साथ मानसिक और शाररिक तनाव भी आता है महंदी आपके शरीर और तनाव ग्रस्त नसों को शान्त करने में मदद करती है इसके साथ ही महंदी से आपके शरीर और दिमाग को आराम और शान्ती महसूस होती है यही नहीं महंदी सिर्दर्द और बुखार के इलाज में भी मदद करती है चोकि शादी के कुछ दिन पहले से ही घर में रौनक आने लगती है जिसकी वज़े से दूला-दुलन की नींद नहीं पूरी होती ऐसे में महन्दी लड़का और लड़की दोनों में ताजगी प्रदान करती है इसके अलावा महन्दी की हीलिंग गुंड भी होते हैं जी हां ऐसा इसलिए क्योंकि महन्दी प्राकर्दिक पत्तों से बनाई जाती है इसलिए अगर फंक्शन्स के दौरान दूला-दुलन ये परिवार के किसी अन्य सदस्य को चोट या खरोच लग जाए तो आप उस जगा पर महन्दी लगा सकते हैं महन्दी से चोट की जलन भी कम होगी और ये घाव को भढ़ने में भी मदद करती है इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में शरूर बताएं धन्यवाद